ओम नमः शिवाय हर हर महादेल शिवजी आपकी हर मनुकामना पूर्ण करें गुरुजी की भविश्यवानी चलिए जानते हैं नेश राशी नेश राशी के लोगों के लिए आज का दिन कुछ खास ही रहेगा किसी वरिष्ठ व्यक्ती के सहयोग से लंबे समय से चल रही किसी परेशानी से राहत मिलेगी आपकी इच्छा शक्ती और रचनात्मक्ता में सुधार आएगा संपरकों का दाइरा भी रहा है जो भविश्य में आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनाएगा धन के मामले में धैर्य और शांती बनाए रखने की जरूरत है योजनाओ को क्रियानवित करने में कुछ ना कुछ व्यवधान भी आएंगे परन्तु हिम्मत ना हारे और प्रयासरत रहे जमीन जायदाद ववहन को लेकर किसी प्रकार की समस्या उत्पन हो सकती है फिजूल खर्ची पर नियंत्रन रखे व्यवसाइक मामलों में कोई निर्ले लेते समय परिस्थितियों आपके उज़ा सकती है बिना सोचे समझे अपनी योजनाओं को किसी से भी ज़्यादा शेर ना करे पार्टनर्शिप में कुछ मद्भेद भी खड़े होंगे युवा लोग प्रेम प्रसंगों में ना उज्जे गर्मी और उमस की वजह से आपको सिरदर्दवमान से ठकान महसूस होगी इसलिए आराम भी लेना आवश्यक है भाग्यशाली रंग है गुलाबी भाग्यशाली अंग है एक आज का उपाए खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा श्री कृष्ण कहते हैं शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन में कृष्ण पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मारने आ गई यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका दुबोने तक रहा प्रिष्ण का जीवन कहता है आप कोई भी हो संसार में आए है तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता प्रिष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की हर परिस्थिती को जिया और जीता प्रिष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव्य है हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं और इश्राश्षी आज का ग्रह गोचर आपके लिए कई अनुकूल परिस्थितियों बनाने वाला है पारिवारिक सदस्यों के साथ धर की सुक सुविधा संबंधी गतिविधियों में सुख़द समय व्यतीत होगा आप अपने किसी काम को नया रूप देने के लिए रचनात्मक गतिविधियों का सहारा लेंगे जिसमें उचित सफलता भी मिलेगी ससुराल पक्ष के साथ छोटी-छोटी बातों को लेकर संबंधों में खटास ना आने दे कामकाज की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में कुछ तल्खी और चिल्चिलापन जैसी स्थिती रहेगी घर के बड़े बुजुर्गों के स्वास्थे के प्रती सजग रहे किसी भी समस्या को धैर्य से सुलजाए कारोबार में वरिष्ठ अधिकारियों परिवार के सदस्यों का उचित समर्थन और मदद मिलेगी फोन और संपर्कों के माध्यम से भी गतिविदिय सुचारू रूप से चलती रहेंगी नौकरी में फाइले और पेपर व्वक पूरा करने में ओवर टाइम करना पड़ सकता है पती पतनी के बीच मधुर तापून संबंध रहेंगे जिसका असर घर की सुख शांती और व्यवस्था को भी बहतर बनाए रखेगा कुछ समय अपने अपने आराम और देखभाल के लिए भी जरूर निकाले थकान और तनाव की वजह से शारीरिक कमजोरी रह सकती है भाग्यशाली रंग है आस्मानी, भाग्यशाली अंख है पाश आज का उपाए, खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन में कृष्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मार ने आ गई, यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा कृष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आए हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता कृष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की, हर परिस्थिती को जिया और जीता कृष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गय है हम कर्मों से ही परेशानियों से जीट सकते है मिथुन राश्षी आज आप अपनी उर्जा और सूज बूझ द्वारा कोई लक्ष पाने में सफल हो सकते है कार्य प्रणाली बहतर होगी और मन चाही सफलता मिलने से थकान दूर होगी युवाव तथा विद्यार्थियों को प्रतिसपर्धा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने की उत्तम संभावनाय है समय अनुसार ही कोई निर्नय दें, जल्दबाजी और आवेश की वजह से आपकी व्यक्तिगत कार्यों में तथा संबंधों में रुकावट आ सकती है करियर और व्यक्तिगत कार्यों में अपने एहम को आरे ना आने दे अन्यथा बनता हुआ काम बिगर जाएगा व्यवसाइक द्रिष्टी से समय सामान यही है गतिवेधियों में बहुत अधिक गंभीरता से सोच विचार वमूल याकन करने की जरूरत है उधार दिया हुआ पैसा या पेमेंट कलेक्ट करने के लिए आज का दिन उत्तम है नौकरी पेशा लोगों को अचानक यात्रा करनी पड़ सकती है जीवन साथी तथा परिवार जनों का सहयोग आपके मनोबल और आत्म विश्वास को बनाए रखेगा प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की नकारात्मक बात से दूरियां आ सकती है माईग्रेन वसिर दर्थ की वजह से दिन्चर्या अस्त्व्यस्त हो जाएगी गरेश्ट तथा तला भुना खान पान लेने से परहेज रखे भाग्यशाली रंग है के सरिया भाग्यशाली अंग है छै आज का उपाए खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा श्री कृष्ण कहते हैं शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रे में जन्मे कृष्ण पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मार ने आ गई यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा कृष्ण का जीवन कहता है आप कोई भी हो संसार में आए है तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता कृष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की हर परिस्थिती को जिया और जीता क्रिश्न कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गए है हम कर्मों से ही परेशानियों से जीत सकते हैं कर्क राश्शी खास्तोर पर आज का दिन महिलाओं के लिए बहुत ही अनुकूल है आप हर परिस्थिती का मुकाबला हिम्मत वसाहस से करेंगे कुछ नई योजनाय बनेंगी जो की आने वाले समय में लाबदायक साबित होगी परिवार के साथ कोई लंबी यात्रा का भी प्रोग्राम बन सकता है आज दिन भर बहुत अधिक कार्यभार बना रहेगा परन्तु अपनी क्षमता का भी ध्यान रखें काम के साथ साथ आराम भी लेना आवश्यक है बीती हुई नकारात्मक बातों को अपने उपर हावी ना होने दे वर्तमान में ही रहना सीखें बिजने संबंधी गतिविधियों में अपने योजनाओं को साकार करने का शुप समय आ गया है कोई विभागिय जाच चल रही है तो उसका नतीज़ा आपके पक्ष में आएगा जिसकी वजह से आप तनावमुक महसूस करेंगे सरकारी सेवारत व्यक्तियों को तरक्की मिलने के अफसर बन रहे है दामपत्य जीवन में एक दूसरे के प्रती प्रेम और विश्वास की भावना बनी रहेगी परंतु प्रेम संबंधों के उजागर होने से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है घुटनों व पैरों में दर्थ की समस्या परेशानी कर सकती है अपनी जाच करवाएं तथा उच्चे तिलाज ले भाग्यशाली रंग है सफेद भाग्यशाली अंख है दो आज का उपाएं खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बहतर होगा श्री कृष्ण कहते हैं शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन में कृष्ण पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मारने आ गई यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा कृष्ण का जीवन कहता है आप कोई भी हो संसार में आये हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता कृष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की हर परिस्थिती को जीया और जीता कृष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गय है हम कर्मों से ही परेशानियों से जीत सकते हैं सिंग राशी सिंग राशी के लोगों की गतिशीलता और आकर्शक व्यक्तित्व भर्पूर बना रहेगा अपनी योजनाओं को मूर्थ रूप देने का अनुकूल समय है युवा वर्ग अपने लक्षय को लेकर फोकस रहेंगे कुछ समय रचनात्मक तथा मनोनुकूल कार्य के लिए भी जरूर निकाले इससे आपको मानसिक सुकून मिलेगा अपनी समर्थ से ज़्यादा उधार देने से परहेज करे कुछ ऐसे खर्चे सामने आएंगे की जिन पर कटोती करना भी संभव नहीं होगा कुछ विरोधा भासी प्रवरिती के लोग आपके लिए परेशानिया खड़ी कर सकते हैं भूमी वहन की खरीद फरोक्त संबंधी मामलों में सावधानी बरते व्यवसाइक द्रिष्टी से समय सामान्य ही है अभी किसी नए काम की शुरूआत करने से पहले सोच विचार करें या आज स्थगेथी रखें यह समय मार्केटिंग तथा अपने संपरकों को बढ़ाने के लिए बहुत ही उत्तम है ओफिस में किसी सहयोगी की गतिविधी आपके लिए परेशानी का कारण बनेगी पती पत्नी के बीच किसी व्यक्तिगत कारण की वजह से कुछ मत्भेद रहेंगे सहज तरीके से समस्याओं को सुलजाए प्रेम प्रसंद में मधूर्ता बनी रहेगी ब्लड प्रेशा तथा डाइबेटीज संबंधी नियमित जाच अवश्य करवाए स्वास्थ्य के प्रतिला परवाही करना उचित नहीं है उचित इलाज ले भाग्यशाली रंग है और अंज भाग्यशाली अंग है चार आज का उपाए खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दे तो आपका दिन और भी ज़्यादा बहतर होगा श्री क्रिश्न कहते हैं शुरू से अंतक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन्मे क्रिश्न पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मानने आ गई यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा क्रिश्न का जीवन कहता है आप कोई भी हो संसार में आए है तो संधर्ष हमेशा रहेगा माननव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता प्रिश्न ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की हर परिस्थिती को जीया और जीता प्रिश्न कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव्य है हम कर्मों से ही परेशानियों से जीट सकते हैं कन्या राश्शी, दूसरों से उम्मीद की अपेक्षा करने के बजाए अपनी क्षमता पर विश्वास रखना आपको सफलता देगा साथ ही आत्म विश्वास भी बना रहेगा कोई भी काम प्लानिंग से करना तथा सकारात्मक सोच रखना आपको नई दिशा प्रदान करेंगे खर्चों पर नियंत्रन रखने से आर्थिक समस्या से भी निजात मिलेगी आपकी लापरवाही की वजह से कुछ दिक्कते आ सकती हैं एक बात का खास ध्यान रखे कि बिना सोचे समझे किसी पर विश्वास नहीं करना है विद्यार्थियों में पढ़ाई के प्रती एकागरता का अभाव रहेगा सोशल मीडिया तथा फाल्तु बातों में अपना समय नश्ट ना करे गवसाय में किसी नए काम की भी शुरुआत कर रहे हैं तो अभी उससे संबंदित और अधिक जानकारी हासिल करना जरूरी है अनुभवी लोगों की सलाह पर भी जरूर ध्यान दे आपको निश्चित ही उच्चित समाधान मिलेगा नौकरी में मनचाहा काम मिलने से आप खुश रहेंगे पती-पत्नी आपसी सामंजस्य और सूज-बूज द्वारा घर की व्यवस्था को बहतर बना कर रखेगे प्रेम संबंधों में कुछ गलत फहमिया आ सकती है एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान रखे ज्यादा सोच विचार करने वतनाव लेने से सिर्ध दर्द और पेख खराब होने जैसी स्थिती बन सकती है अपनी भावनाओं पर काबू रखे भाग्यशाली रंग है हरा, भाग्यशाली अंक है नौ आज का उपाए, खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन में कृष्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मार ने आ गई, यहां से शुरू हुआ संधर्ष देल त्यागने से पहले द्वारी का डुबोने तक रहा कृष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आए है तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता कृष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की, हर परिस्थिती को जिया और जीता कृष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गय है हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं तुला राश्शी, आपका व्यक्तित्व और स्वभाव आसपास के वातावरं में सराहनिय रहेगा इस समय कई खर्चे सामने आएंगे, परंतु साथ ही आय के स्ट्रोथ भी बढ़ने से आर्थिक समस्या नहीं रहेगी संतान की शिक्षा अथवा करिय से संबंधित रुकावटे दूर होंगी पारिवारिक अथवा सामाजिक गतिवेधियों में अपने निर्नय सर्वोपरी रखने की बजाए दूसरों के विचारों पर भी ध्यान दे घर में संबंधियों के आर्गमन से कुछ खास कारिय रुक भी सकते हैं विद्यार्थी पढ़ाई में व्यवधान आने की वजह से तनाव और चिंतित रहेंगे व्यवसाय में कुछ नए संपर्ग बनेंगे जो की प्रभावी भी रहेंगे परंतु किसी भी तरह की डील करते समय सावधानी बरतना भी जरूरी है इस समय मशिनरी वर टेक्निकल संबंधी व्यवसाय सफल रहेंगे सरकारी सेवारत व्यक्ति उच्चादिकारियों के दबाव से परेशान हो सकते हैं दामपत्य संबंधों में मधूर्ता बनी रहेगी तथा परिवार के साथ हंसी खुशी भरे पल्व्यतित होंगे आपसी समंजस्य के अभाव के कारण प्रेम संबंधों में खटास आ सकती है घर के किसी सदस्य के बिगरते स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही ना करें उनका उच्चित इलाज वद देखभाल जरूरी है भाग्यशाली रंग है गुलाबी भाग्यशाली अंख है पाक्ष आज का उपाए खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बहतर होगा श्री क्रिश्न कहते हैं शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है काराग्रेह में जन में क्रिश्न पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया तीसरे दिन पुतना मारने आ गई यहां से शुरू हुआ संधर्ष देल त्यागने से पहले द्वारिका दुबोने तक रहा क्रिश्न का जीवन कहता है आप कोई भी हो संसार में आए है तो संधर्ष हमेशा रहेगा मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता क्रिश्न ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की हर परिस्थिती को जीया और जीता क्रिश्न कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गय है हम कर्मों से ही परेशानियों से जीट सकते हैं। वरिष्चिक राश्ची आज किसी वरिष्ट सदस्य से मनपसंद तोफ़ा मिल सकता है। आपका सकारात्मक द्रिष्टिकोन आपके व्यक्तित्व को और अधिक निखारेगा। आज आप कोई बड़ा फैसला लेंगे और अपन आसपास के लोगों के साथ संबंधों में मधूर्ता बनाए रखें क्योंकि विचारों में भिन्नता के वजह से कुछ मत्भेद उच सकते हैं। दूसरों की बुराईयों पर ध्यान ना देकर अपनी दिन चर्या में ही मस्त और व्यस्त रहें। कुछ समय आध्यात्मिक स्थ पर भी जरूर लगाए। बिजनेस बढ़ाने की योजनाय बनेंगी। जिन पर आप काम भी करेंगे। आप प्रियानवित भी करेंगे। किसी प्रभावशाली इंसान की अच्छी सलाह मिलेगी। ओफिस में सहयोगियों की साथ उच्चित सामान्य से बना रहेगा। किसी प मिल सकती है। आपका व्यवस्थित दिंचर्या तथा खान पान आपको स्वस्थ और उलजावन बना कर रखेगा। परंतु कोई भी जोखिम ना ले और वहन सावधानी से चलाए। भाग्यशाली रंग है क्रीम, भाग्यशाली अंक है तीम। आज का उपाए। खाने पीने कि वस्थू का अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी जादा बहतर होगा। श्री क्रिश्ण कहते हैं, शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है। काराग्रेह में जन में क्रिश्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया। तीसरे दिन प आता है, आप कोई भी हो संसार में आए हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा। मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनातियों से बच नहीं सकता। प्रिश्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की, खर परिस्थिती को जीया और गया। प्रिश्ण कहते हैं परिस् हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं। धनू राश्शी, सही समय पर सही निर्नय लेना आपकी तरक्की का कारण बनेगा। सकारात्मक लोगों के सानिध्य में रहे तथा खुद भी सकारात्मक बने, इससे आपके व्यक्तित्व और कार्यक्षम्ता में और अधेक निखार आएगा। किसी समारोह आदी में जाने का निमंत्रण मिल सकता है। किसी भी चुनोती अथ्वा परीक्षा की घड़ी में धैर्य से काम लेने की जरूरत है। स्वार्थी मित्रों से दूरी बना कर रखें। उनकी गलत सलाह आपको आपके लक्षे से भटका सकती है। विद्यार्थी अपने भाविश्य से संबंदित कोई भी निर्नय लेते समय घर के वरिष्ट लोगों का मार्गदर्शन भी अवश्य ले। इस समय कार्यक्षेत्र की छोटी सी छोटी बात की भी गंभीरता और बारीकी से मूलियाकन करने की आवश्यक्ता है। फोली सी सूजबूज और सावधानी से मन मुताविक सफलता मिल सकती है। कारोबार के कागज व्यवस्थित रखे और किसी भी अपरिचित के हाथ में ना आने दे। पती पतनी के बीच भरपूर सामनजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंधों में गलत फहमिया बढ़ने से इसका असर आपकी कार्यक्षमता पर भी पढ़ सकता है। योगा और मेडिटेशन को अपनी दिन चर्या का हिस्सा बनाए। इससे शारीरिक और मानसिक वूर्जा सकारात्मक बनी रहेगी। भाग्यशाली रंग है और अंज भाग्यशाली अंग है साथ। आज का उपाए, खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बहतर होगा। श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंध तक जीवन संधर्ष ही है। काराग्रेह में जन में कृष्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया। तीसरे दिन पुतना मारने आ गई। यहां से शुरू हुआ संधर्ष देल त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा। कृष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आए हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा। मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता। कृष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की, हर परिस्थिती को जिया और जीता। कृष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ। क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव्य है। हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं। मकर राशी, घर की सुख सुविधा संबंधी वस्तूओं की शौपिंग आदी में ही दिन का अधिकतर समय व्यतीत हो जाएगा। इस समय आर्थिक स्थिती को बहतर बनाने के लिए आपके प्रयास सफर रहेंगे। बच्चों की उच्च शिक्षा को लेकर चल रही कोई समस्य आज हाल हो सकती है। किसी भी विप्रीत परिस्थिती में सहच्ता और धैर्य बनाये रखें। ध्यान रखें की गुस्से और आवेश की वजह से कई बार बना बनाया काम अंतिम चरन पर अटक भी सकता है। जो की फाइदे मंद रहेगा। विस्तार संबंधी योजनाओं पर दोबारा विचार करना जरूरी है। कामकाजी महिलाओं को अपनी काबिलियत दिखाने का मौका मिलेगा। नौकरी में कोई भी छोटा बड़ा फैसला लेते वक्त अधिकारियों का मार्गदर्शन और सलाह जरूर ले। वैवाहिक संबंधों में नस्दी किया बढ़ेगी और घर में भी सुखद व्यवस्था बनी रहेगी। युवा वर्ग प्रेम प्रसंगों तथा ओनलाइन गति विदियों में अपना समय व्यर्थ ना करें। संतुले ताहार के साथ साथ व्यायाम और योगा ऐसी बातों पर भी ध्यान जरूर दें। भाग्यशाली रंग है पीला, भाग्यशाली अंक है नौ। आज का उपाए, खाने पीने की वस्तू का अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा। श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है। काराग्रेह में जन में कृष्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया। तीसरे दिन पुतना मार ने आ गई, यहां से शुरू हुआ संधर्ष देल त्यागने से पहले द्वारी का डुबोने तक रहा। क्रिष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आये हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा। मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता। क्रिष्ण ने कभी किसी बात की शिकायत नहीं की, हर परिस्थिती को जिया और जीता। क्रिष्ण कहते हैं, परिस्थितियों से भागो मत, उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ। क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव यह हैं, हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं। कुम्भ राशी के लोग आज अपने किसी विशेश कार्य में मनोनुपूल सफलता हासिल करने में सक्षम रहेंगे, इससे आपके मान सम्मान में वृद्धी होगी तथा नई उपलब्धियों को प्राप्त करने का रास्ता भी बनेगा। किसी कार्य की सिलसिले में यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है। युवाव को अपनी मेहनत का परिणाम पाने के लिए कुछ इंतजार करना पड़ सकता है। ऐसे लोगों पर बिलकुल भी विश्वास ना करें, जो दुहरा व्यक्तित्व रखते हो। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के साथ साथ अन्य गतिवेधियों से संबंधित जानकारियां भी ले। कारोबारी गतिवेधियों में अनुकूलता रहेगी। प्रभावशाली तथा अनुभवी लोगों की गतिवेधियों पर ध्यान दें, इससे आपको कई एहम जानकार प्रगारिया मिलेंगी। आपने अपने कारोबार में जो बदलाव संबंधी नीतिया बनाए हैं, उस पर जल्दी ही अमल करें। नौकरी पेशा लोगों की किसी वजह से अपमानजनक स्थिती भी बन सकती है। पती-पत्नी आपसी सामन जस्य से चल रही किसी समस्या का पूल असर आपके स्वास्थे पर पढ़ सकता है। इस समय स्वास्थे की रक्षा हे तु सभी नियम का पालन करना अति आवश्यक है। भाग्यशाली रंग है लाल, भाग्यशाली अंख है दो, आज का उपाए, खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा। श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंतक जीवन संधर्ष ही है। काराग्रे में जन में कृष्ण, पैदा होते ही रात में यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया। तीसरे दिन पुतना मारने आ गई, यहां से शुरू हुआ संधर्ष देल त्यागने से पहले द्वारिका दुबोने तक रहा। कृष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आए हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा। मानव जीवन में आकर परमात्मा भी संसारिक चुनोतियों से बच नहीं सकता। कृष्ण ने कभी किसी बात की शिका नहीं की, हर परिस्थिती को जीया और जीता। कृष्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ। क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला करतव गय है, हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं। नीन राश्षी, अपनी, किसी कमजुरी पर विजय पाने के लिए किये गए प्रयासों के परिणाम मिलने वाले हैं। आप अपने व्यक्तित्व में भी सकारात्मत बदलाव महसूस करेंगे। आप पूरी मेहनत वपरिश्रम से जिस कार्य को पूरा करने का प्रयास कर रहे ह अवश्य ही सफलता मिलेगी साथ ही किसी नजदी की मित्र का सहयोग आपकी हिम्मत और होसला बढ़ाएगा। कोई राजखिय कार्य अटका हुआ है तो अभी उससे राहत मिलने की संभावना नहीं है। अपने शुपचिंतकों से अपनी समस्याओं के बारे में समाधान लेन से आपकी मुश्किल हल हो सकती है। संतान के भविश्य से संबंधित किसी बात को लेकर तनाव बना रहेगा। बिजनेस में एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है। किसी भी काम की योजना बनाते वक्त अनुभवी लोगों की सलाह पर विचार करके ही फैसला ले। जल्दी ह कि व्यवसाय संबंधी कोई सपना भी साकार होने वाला है नौक्वी में काम पर पूरा ध्यान दे, किसी वजह से अधिकारियों से डाट फटकार सुननी पड़ सकती है। परिवार में सहयोग वसुख शांती पूर्ण वातावरन रहेगा, लेकिन एक्स्ट्रा मेरिटल अफ से परेशानी हो सकती है, इसलिए सावधान रहें। कभी-कभी किसी बात को लेकर बहुत अधिक तनाव और एंजाइटी महसूस करेंगे। परंतु ध्यान दे तो पता चलेगा कि इतनी गंभीर नहीं है। आपने व्यर्थी तनाव लिया है। भाग्यशाली रंग हैं भाग्यशाली अंख हैं दो, आज का उपाए, खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा। श्री कृष्ण कहते हैं, शुरू से अंत तक जीवन संधर्ष ही है। काराग्रेह में जन्मे कृष्ण, पैदा होते ही रात मे यमुना पार कर गोकुल ले जाया गया। तीसरे दिन पुतना मार ने आ गई। यहां से शुरू हुआ संधर्ष दे त्यागने से पहले द्वारिका डुबोने तक रहा। कृष्ण का जीवन कहता है, आप कोई भी हो, संसार में आए हैं तो संधर्ष हमेशा रहेगा। हर परिस्थिती को जीया और जीता। प्रिश्ण कहते हैं परिस्थितियों से भागो मत उसके सामने डटकर खड़े हो जाओ। क्योंकि कर्म करना ही मानव जीवन का पहला कर्तव गय है, हम कर्मों से ही परिशानियों से जीत सकते हैं।